बीए भाग द्वितीय में सामाजिक अनुसंधान पद्धति में हम अध्ययन की निदर्शन विधि का अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हमने कल निदर्शन प्रणाली के अर्थ व परिभाषा का अध्ययन किया, साथ ही उसकी विशेषताओं का अध्ययन भी हमने किया। आज हम निदर्शन प्रणाली के गुणों या महत्व को समझेंगे। आधुनिक समय में निदर्शन पद्धति का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है, क्योंकि सहगणना अनुसंधान के लिए असुविधाजनक होती है, जिसमें समय, धन व श्रम अधिक लगता है। किसी भी अनुसंधान विधि में निदर्शन करते हैं तो उसके निम्नलिखित गुण उजागर होते हैं। प्रथम है, निदर्शन विधि का सर्वप्रथम जो गुण है वह है समय की बचत। निदर्शन प्रणाली में समग्र में से कुछ इकाइयों का चयन करके उनका अध्ययन किया जाता है, इसलिए इसमें समय की बड़ी बचत होती है। समय की बचत एवं शीघ्र निर्णय आधुनिक युग की मांग है, जिसे निदर्शन द्वारा ही पूरा किया जा सकता है। इसका जो दूसरा गुण है वह धन की बचत। निदर्शन में कई इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, अतः इससे धन की पर्याप्त बचत होती है। सामान्यतः सभी लोगों में आर्थिक साधन सीमित होते हैं, इसलिए सरकारी अध्ययनों के अतिरिक्त धनाभाव में अनुसंधान का संचालन एक कठिन कार्य है। निदर्शन में सहगणना विधि की तुलना में स्टेशनरी फाइलों, कार्यकर्ताओं के वेतन, यात्रा भत्ता आदि का क्रम खर्च करना पड़ता है। इसकी तीसरी विशेषता श्रम की बचत। क्योंकि निदर्शन में कई इकाइयों का अध्ययन करना पड़ता है, अतः अधिक श्रम एवं कार्यकर्ताओं की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार निदर्शन श्रम की बचत को प्रोत्साहन देता है। निदर्शन का जो अगला महत्व है वह है गहन अध्ययन। संगणना विधि में क्षेत्र विस्तृत एवं इकाइयाँ बिखरी हुई होती हैं, अतः उनके बारे में मोटी मोटी बातें ही ज्ञात की जा सकती हैं। निदर्शन में अपेक्षाकृत कम इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, अतः उनके बारे में सूक्ष्म, विस्तृत एवं गहन जानकारी प्राप्त करना संभव है। इसकी, इसका अगला महत्व है परिणामों की परिशुद्धता। निदर्शन में अध्ययनकर्ता का ध्यान कुछ निश्चित इकाइयों पर ही केंद्रित होता है, अतः उनसे प्राप्त निष्कर्ष अधिक यथार्थ एवं परिशुद्ध होते हैं। यदि निदर्शन का चुनाव सही तरीके से किया गया है तो कई बार इसके निष्कर्ष सहगणना पद्धति के निष्कर्षों से भी अधिक परिशुद्ध होते हैं।
इसका अगला महत्व है तथ्यों की पुनर्परीक्षा। किसी भी अनुसंधान में प्राप्त निष्कर्षों की विश्वसनीयता को ज्ञात करने के लिए उनकी पुनर्परीक्षा की जाती है। चूँकि निदर्शन में कम इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, अतः पुनः जांच के लिए उनमें से कुछ इकाइयों का चयन कर अध्ययन करना सरल होता है। निदर्शन प्रणाली का अगला गुण है प्रशासनिक सुविधा। निदर्शन में इकाइयों की संख्या कम होने के कारण प्रबंध एवं प्रशासन के आयोजन एवं संगठन में सुविधा रहती है। एक और तो अनुसंधान में कम कार्यकर्ताओं को नियुक्त करना पड़ता है, अतः उन पर नियंत्रण रखना भी आसान होता है और दूसरी ओर सूचनाएं संकलित करने से संबंधित परेशानी भी कम हो जाती है, जिससे अनुसंधान का संगठन सरल हो जाता है। इसका अगला महत्व है निदर्शन की अनिवार्यता। कई बार सामाजिक अनुसंधान में निदर्शन विधि का प्रयोग अनिवार्य हो जाता है। उदाहरण के लिए, जब भौगोलिक दृष्टि से क्षेत्र बहुत दूर दूर तक फैला हो, क्षेत्र में इकाइयों की संख्या बहुत अधिक हो, प्रत्येक इकाई से संपर्क करना असंभव हो तथा समग्र का पता लगाना कठिन हो तो ऐसी स्थिति में अध्ययन के लिए निदर्शन पद्धति ही एकमात्र पद्धति रह जाती है जो अध्ययन को सफल बना सकती है। इस प्रकार निदर्शन के ये गुण या महत्व है हमने आज पढ़े।